आपका मेरी नई वीडियो में। ढलते हुए सूरज से मैंने एक बात सीखी है। ये दो लाइनें उनके लिए जो कि क्रिप्टो पे विश्वास तो करते हैं, लेकिन मार्केट जैसे यहाँ पर डाउन आ रही है तो वो थोड़ा सा शक कर रहे हैं अपने विश्वास पर ही कि ढलते हुए सूरज से मैंने एक बात सीखी है, ज़िंदगी तुम्हें डुबाती भी है और उसके बाद उठाती भी है। तो याद रखिएगा, दो लाइनें हमेशा याद कर लेना जब भी आप थोड़ा सा यहाँ पर बैकवर्ड फील कर रहे हो। बाकी कुछ न्यूज़ेस भी ऐसी बताने वाला हूँ कि आपको दो लाइनें याद रखनी ही पड़ेंगी। चलिए बात कर लेते हैं। जो लोग मुझे पहली बार देख रहे हैं, मेरा नाम Shubhrant है, ये एक टेक्निकल चैनल है। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि मार्केट की सारी अपडेट आपको इसी चैनल पर मिलने वाली है, कहीं और जाने की ज़रूरत है ही नहीं। बेल आइकन ज़रूर दबाना, क्योंकि कभी कोई घर पर आता है आपके तो पहले दरवाजे की बेल दबाता है, उसके बाद ही आप उसे एंट्री देते हो। इसी तरह से जब आपके पास नोटिफिकेशन आएगी तभी आप वीडियो देखोगे। क्रिप्टो मार्केट से पैसा कमाना चाहते हो, काफ़ी मेरे भाई कह रहे थे कि आपका Telegram का लिंक नहीं खुल रहा, तो अब खुलेगा क्योंकि भाई दोबारा से मैंने पिन कर दिया है, तो फटाफट वहाँ पर जाके ज्वाइन कर लेना, मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। चलिए बात कर लेते हैं अब मार्केट के बारे में। जो पहली न्यूज़ है वो आपके इंडिया से निकल के आई है, और इंडिया से कहाँ से, आरबीआई से निकल के आई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो कि हमारा सेंट्रल बैंक है। तो उसके जो गवर्नर हैं, ठीक है, शक्तिकांत दास, उनका एक इंटरव्यू हुआ था C N B C T V eighteen पर, और ये जो ब्रॉडकास्ट हुआ था ये आपका तेईस मई के दिन ब्रॉडकास्ट हुआ था, यानी कि कल के दिन ब्रॉडकास्ट हुआ था। अब भाई आपका कोई आया है आरबीआई से, तो क्रिप्टो के ऊपर क्वेश्चन ना पूछे तो क्या क्वेश्चन पूछे? तो क्रिप्टो के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया आरबीआई के गवर्नर से कि यार आप क्या समझते हो, यार नहीं बोला था भाई, क्रिप्टो के गवर्नर ने थोड़ी सी इज्जत देनी पड़ती है, ठीक है। तो सर आप क्या समझते हैं कि क्रिप्टो आप किस तरह से देख रहे हो और रेगुलेशन के ऊपर क्या बातचीत चल रही है? तो सर ने बोला कि देखो, हम तो पहले ही आपको कह रहे थे कि क्रिप्टो आपका एक स्कैम है, जो कि आज नहीं, वो तो बुल रन में भी कहते थे, बियर रन में तो कहेंगे ही, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि भैया जो क्रिप्टो है वो आपका क्या है, स्कैम है। साथ ही साथ पहले मार्केट में जो इन्वेस्टमेंट था वो वन ट्रिलियन था, ट्रिलियन डॉलर्स का था, अब 500 बिलियन डॉलर वहाँ से निकल चुके हैं, यानी कि इतना पैसा वहाँ से निकल चुका है। और उन्होंने कहा कि ये जो ऑल्ट कॉइन्स हैं, ठीक है, इनके पीछे कुछ भी ऐसा ऑब्जेक्टिव नहीं है कि जिसकी वजह से ये ग्रोथ करे, यानी कि इनके पीछे कुछ भी बैक एंड नहीं है कि ये आगे ग्रोथ कर पाएँ। इन्होंने बोला कि हम तो लगातार जो आपके वो है, आपके जो सिटीजन है इंडिया के, उनको कह रहे हैं कि क्रिप्टो में आप इन्वेस्टमेंट मत करो, बहुत रिस्की है। देखो रिस्की आपकी हर चीज़ है, ठीक है, रिस्क है तो रिवॉर्ड भी है, रिस्क तो आपका है ही। स्टॉक मार्केट क्या रिस्की नहीं है, स्टॉक मार्केट भी तो काफ़ी रिस्की है, लेकिन क्रिप्टो मार्केट में क्या है, क्रिप्टो मार्केट में हाँ रेगुलेशन नहीं है, रेगुलेशन तो हम सारे ही चाहते हैं जो कि क्रिप्टो से भी बिलोंग करते हैं और कोई भाई बाहर से भी बिलोंग करता है। अगर कोई कहता है क्रिप्टो बेकार है, बेकार है तो भाई कहने दो, क्योंकि थोड़े दिन टाइम थोड़े टाइम बाद क्या होगा, उनके बच्चे ही क्रिप्टो को यूज़ करेंगे, तब उनको पता चला था चलेगा कि भाई इसको एक्सेप्ट करना चाहिए था, हमें भी इसको बढ़ाने में हेल्प करनी चाहिए थी। खैर चलिए, हम तो हैं क्रिप्टो में, तो इस बात पे कमेंट बॉक्स में जल्दी लिख दो अगर आप सपोर्ट करते हो क्रिप्टो को, कि लिख दो जल्दी से क्रिप्टो जिंदाबाद, ठीक है। चलिए अब दूसरी न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। तो वार्निंग दे दी है इन्होंने अपनी तरफ से, खैर यही चीज़ होनी थी और कुछ और कुछ होना ही नहीं था। बाकी मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि जो luna है, luna का इम्पैक्ट सिर्फ आपका luna के ऊपर नहीं है, इसका जो इम्पैक्ट है वो आपका सारी मार्केट के ऊपर पड़ेगा। तो वही आप देख पा रहे हो, उसकी वजह से ऐसे स्टेटमेंट निकल के आ रहे हैं। बाकी घबराने की बात याद घबराने की कोई बात नहीं है, आपको दो लाइन याद रखनी है जो मैंने आपको पहले बताई थी। चलिए यहाँ से कुछ और अपडेट देख लेते हैं। सबसे पहले जो अपडेट निकल के आ रही है वो एलोन मस्क की तरफ से निकल के आ रही है। उन्होंने बोला है कि जो क्रिप्टो है, ठीक है, वो लोगों को एम्पावर करेगा, शक्ति देगा, साथ ही साथ उनको जो फाइनेंशियली है उनको इंडिपेंडेंट बनाने में हेल्प करेगा और ये इतना मजबूत कर सकता है कि इंडिविजुअल को कि वो गवर्नमेंट के सामने भी टिक सकते हैं। तो बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, एलोन मस्क को आप जानते ही हैं, ठीक है। साउथ कोरिया के बारे में बात कर रहे थे हम, तो एक शॉकिंग न्यूज़ निकल के आ गई है साउथ कोरिया से। साउथ कोरिया से ये निकल के आई है न्यूज़ कि लगभग एक लाख रेसिडेंट पे साउथ कोरिया के, ठीक है, लगभग 3.17 मिलियन luna coin थे। और ये जो आपकी one point three point one seven million Luna coin थे ना, ये ये आज के करंट प्राइस पे बाय करे हुए नहीं है, ये क्रैश से पहले के बाय करे हुए थे। तो अब आप खुद कैलकुलेट कर लो कि 3.17 मिलियन के कितना अमाउंट होता है। और साउथ कोरिया क्यों इस बात पर इतना फोकस दे रहा है, luna luna क्यों कर रहा है इतना, क्योंकि भाई इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट साउथ कोरिया के सिटीजन्स का लगा हुआ है और वो भी एक दो का नहीं, एक लाख सिटीजन्स का। तो कुछ ना कुछ तो गवर्नमेंट को यहाँ पर करना ही चाहिए, ठीक है। बाकी वहाँ की गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है, इन्वेस्टर्स के हक पे लड़ रही है, यहाँ की गवर्नमेंट आपको पता ही है किस तरह से यहाँ पर कर रही है आजकल, ठीक है। यहाँ पर और बात कर लें, मैंने आपको एक अपडेट दी थी कि भाई एक आदमी है, ठीक है, जिसका नाम आपका चांसलर्स है। खैर ये बात आज निकल के आई कि जिसका नाम, उसका नाम चांसलर है, ये आपके luna फाउंडर जो हैं उनके घर पे चले गया था, रेसिडेंस पे चले गया था। तो आज उसका एक बयान निकल के आया है कि भैया मैं गया था, ये पूछने गया था कि ये क्रिप्ट मतलब ये जो आपका luna है, मेरा इतना इन्वेस्टमेंट लगा हुआ है, 2.4 बिलियन डॉलर लगे हुए हैं मेरे, मैं यहाँ पर बैंकक्रप्ट के कगार पे आ गया हूँ। आप ये बताओ, luna फाउंडर से ये पूछने गया था वहाँ पर घर पे कि यार आप ये बताओ कि luna फाउंडर आप क्या कर रहे हो इस प्रोजेक्ट को बचाने के लिए, कहाँ हो आप, कहाँ दिख भी नहीं रहे आप, क्यों आप ऑफलाइन हो जब यहाँ पर luna गिर रहा है। तो ये पूछने के लिए गए थे, लेकिन शायद इनको नहीं पता था कि आ, साउथ कोरिया में ये आपका इलीगल है कि आप अननोन होके किसी के घर पर नहीं जा सकते ऐसे, और ऐसे आप इवन दो इनका कोई मोटिव ऐसा नहीं था कि हम करें, लेकिन साउथ कोरिया में रूल हैं तो रूल हैं भाई, लॉ है ये, ठीक है। बाकी लोग कह रहे हैं कि ये पहले बैंकरप्ट थे, अब साथ साथ ये बैंकरप्ट के साथ इनके ऊपर केस भी चलने लग गए हैं, तो डबल का इनके साथ कॉम्बिनेशन हो चुका है। तो खैर गलत है, नहीं करना चाहिए ऐसे, लेकिन हाँ जो भाई इतना पैसा लगाएगा वो थोड़ा थोड़ा सेंटिमेंट हो ही सकता है और घर तक भी आ ही सकता है। इंडिया के हिसाब से तो ये हो सकता है, लेकिन साउथ कोरिया में ये बैन है, ठीक है। तो ये कुछ अपडेट थी। बाकी मैं आपको बता दूं डोकॉन है, ठीक है, डोकॉन को डोकॉन ने एक बयान दिया है किसके ऊपर, बर्निंग के ऊपर। डोकॉन ने क्लियर कह दिया कि भाई आप जो लोग कम्युनिटी में बर्निंग कर रहे हो, ठीक है, जो मैंने एड्रेस दिया है, जो आप जिस एड्रेस पे आप लगातार बर्निंग कर रहे हो, उस उस बर्निंग को आप रोक दो, क्योंकि कोई भी फ़ायदा नहीं है। और अगर उस बर्निंग एड्रेस पर अब आप पैसा भेजोगे तो आपका जो पैसा है वो ज़ीरो ही होगा, मतलब उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि वो बर्निंग के हिसाब से वहाँ पर नहीं जाएगा। ठीक है, तो ये सारी अपडेट थी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को आप लाइक कर देना। Bye, take care and be safe. मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ Telegram पर, INSTAGRAM पर आ जाओ। बाय।